प्यारे बच्चों, question number two, chapter number ten का। और ऐसे क्वेश्चन देखते ही हमारा दिमाग बहुत खुश हो जाता है, हम बहुत खुशी से उछलने लगते हैं भाई। क्यों ऐसे क्वेश्चन है में फ्री के नंबर होते हैं। If T P and T Q are two tangents to a circle, ये टी पी और टी पी टू टेंजेंट्स हैं। तो सबसे पहले टेंजेंट देखते ही ये क्या कर दिया करो, नब्बे का कर दिया करो तुरंत। हमारे बाप की जागीर है, ठीक है ना, किसी से कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, नब्बे लिख दो तुरंत। जहाँ टेंजेंट्स और रेडियस हों ये परपेंडिकुलर होते हैं एक दूसरे पे, ठीक है। अब तुम्हें एक चीज़ भी समझ में आ गई होगी, भैया सवाल तो तूने कर दिया, जब नब्बे तो ये हो गया दोस्तों और नब्बे ये हो गया, और इसमें टोटल एंगल ही कितने हैं, एक दो तीन चार तो एंगल सारे ही हैं इसमें, ये भी नब्बे, ये भी नब्बे, ये एक सौ दस। देखो नब्बे प्लस नब्बे प्लस एक सौ दस कितने हो गए, नौ नौ अट्ठारह, और ये हो गया तुम्हारा नौ, दो सौ नब्बे के तो ये तीन हो गए, और बचा कितने का टोटल, जो चार एंगल होते हैं क्वाड्रिलेटर के, जो चारों एंगल का सम होता है वो तीन सौ साठ होता है, और इसमें से घटा दिया ज़ीरो, सोलह में से नौ गए, नौ और सात सोलह, सत्तर डिग्री का आंसर। बताओ पी टी क्यू सत्तर डिग्री आ गया। लेकिन अब तुम्हें कैसे लिखना, चलो ये भी बता दूंगा। अब अगर एम सी क्यू निकालने की बात थी तो क्वेश्चन हो गया हमारा, ये सत्तर डिग्री का आंसर आ गया। इसने यही पूछा था P T Q is equal to क्या है। देखो मैंने क्वेश्चन भी नहीं पढ़ा और आंसर निकाल दिया। भाई दिमाग लगाओ फटाफट से, देखो क्वेश्चन को देखते ख़त्म कर दो क्वेश्चन। अब तुम्हें लिखना कैसे है, देखो तुम तो प्यार से ही लिखोगे ना भाई, जैसे एग्जाम में लिख के कैसे आना सॉल्यूशन, क्या लिखोगे सबसे पहले ये लिखो, angle P O Q is equal to एक सौ दस डिग्री और angle T, angle P, angle P is equals to ninety degree और angle Q is equals to ninety degree, ठीक है, क्योंकि radius is perpendicular to the tangent always, ये वाला सीन हमेशा बनता है, ठीक है। अब नीचे वाले में भी यही लिख दोगे, radius is always perpendicular to the tangent, ठीक है दोस्तों। अब वी नो दैट, अब निकालना क्या है हमें, P T Q, there angle P T Q is equal to निकालना है, तो इसे एक्स मान लो, ठीक है दोस्तों, ये लो एक्स मान लिया। वी नो दैट, हम जानते हैं, हम जानते हैं तुम हमें नाशाद करोगे। We know that sum of all interior angle of interior, अंदर वाले एंगल है ना भैया, interior angles of a quadrilateral. Writing मज़ेदार आ रही हो तो ठोको ताली, मतलब कमेंट। क्वाड्रिलेटरल The sum of all interior quadrilateral is 360 degree. ठीक है, जब पता चल गया हमें इतना, तो therefore angle P O Q plus angle P plus angle Q और plus angle X is equal to 360 degree. ये कितना हो गया 110। मैं जल्दी जल्दी कर लो ना यार, वीडियो लंबी क्यों कर रहे हो खामो खामे। ये लो, तुम्हारी जल्दी जल्दी की वजह से जो ना तुम्हें ये हो जाएगा, कितना हो जाएगा ये 290 plus X is equals to 360 और एक्स बराबर तुम्हारा आ गया भैया 360 माइनस 290। फीस पहले ले लूँगा <laughs> फीस पहले ले लूँगा पढ़ाने की। चलो मजाक कर रहा हूँ, ये वो डायलॉग है उसमें। हाँ भैया, अगर समझ में आया हो तो देखो जिंदा कमेंट होगो अभी फटाफट से कि भाई मज़ा आ गया, तुमने तो बहुत अच्छे तरीके से समझा दिया, ऐसा तो हमने समझा ही नहीं था कहीं। अब और क्या है, all chapters link in the description, all chapters का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, सारे चैप्टर पढ़ा रखे हैं, सब्सक्राइब कर दो, बहुत फ़ायदा होने वाला तुम्हारा, तुम्हारा भी और तुम्हारे आने वाले भैयाओं का भी, जो अभी नाइन्थ में टेंथ में आएंगे, ठीक है, उन्हें भी शेयर करो चैनल, सबको शेयर करो, मैं तो ये कह रहा हूँ। चलो ठीक है।